Hello hi and welcome back to yet another video. नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस एक रॉ वीडियो में जिसमें हम बात करेंगे किसी एक टॉपिक पे हम बात करते हैं और टॉपिक जनरल टॉपिक होता है जो कि आप लोगों की हेल्प करता है। ठीक है, तो यही हमारे इस चैनल का थोड़ा मोटो है। बीच में कुछ ऐसे वीडियोस बंद हो गए थे तो आप फिर से सोचा है कि जो आप लोगों के नए नए टॉपिक्स आते हैं, जो नए नए आपके डाउट्स होते हैं, उनको एक बार क्लियर करना चाहिए कि हम, क्या हो रहा है, क्या इस टेक फील्ड में या फिर प्लेसमेंट के लिए क्या आप लोग गलतियाँ कर रहे हो। रिसेंटली मुझे एक एक नहीं बहुत सारे लोगों से मुझे ऐसी फीलिंग आती है, मैं बहुत टाइम से पढ़ा रहा हूँ, बहुत टाइम से मैं इस टेक एड टेक फील्ड में हूँ और जो लोग मेरे साथ पढ़ते हैं, जो लोग को मैं सिखाता हूँ, उससे बहुत सारे लोगों को अपना पर्पज़ ही नहीं क्लियर है। इमेजिन, जस्ट सपोज करो कि कोई एक ऐसा इंसान है, या हो सकता है आप भी वो क्यों ना हो, कि आप सीख रहे हो डेटा साइंस, लेकिन आपको पता ही नहीं डेटा साइंस में करना क्या है। आप क्यों सीख रहे हो? आप ए डब्ल्यू एस सीख रहे हो, आप ए डब्ल्यू एस क्लाउड सीख रहे हो, बट आप किस लिए सीख रहे हो वो आपको नहीं पता। आप बोलोगे कि मुझे क्या करना है कि हम तो भाई जॉब क्लियर करना चाहते हैं, हमें तो हाई पैकेज चाहिए या हमें तो पैसा कमाना है। तो मेनली यही लोगों का एक रीज़न होता है किसी भी चीज़ को सीखने का। तो इसमें मैं सीधे सीधे बोलता हूँ कि इसमें आप लोग बहुत ही गलत तरीके से जा रहे हो, तरीके से अप्रोच कर रहे हो इसमें, क्योंकि इसमें ज़्यादा दिन तक आप नहीं टिकोगे। ये एक ऐसा फील्ड है, एक ऐसा फील्ड है जहाँ पे आपको इंटरेस्ट जब तक नहीं आएगा तब तक आप नहीं सीख सकते। सपोज करो कोई इंसान जावा स्क्रिप्ट सीखने जा रहा है, तो जावा स्क्रिप्ट सीखने का क्या पर्पस है? सिर्फ यही कि बस आप एक एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सीखना चाहते हो ताकि आप अपने रिज्यूमे में ऐड कर सको, या फिर आप उससे कुछ बिल्ड करना चाहते हो, you want to make something, आप कुछ ऐसा बनाना चाहते हो जिससे कि लोगों का काम आए, जिससे कोई चीज़ें ईजी हो जाए। जैसे जैसे कैलकुलेटर आया तो कैलकुलेटर बनाया गया ताकि हम आज हम अपने दिमाग को इतना कैलकुलेट करने की कोशिश ना करें, मैथ वो कंप्यूटर कर रहा है। ठीक है, जैसे टू डू लिस्ट आया कि आपको पेन पेपर पे लिखने की ज़रूरत नहीं, उसमें रिमाइंडर आ रहे हैं, उसमें ये आ रहा है, वो आ रहा है, ट्रैकर सब कुछ चल रहा है, वो हो रहा है। ठीक, तो अगर आप जावास्क्रिप्ट सीख रहे हैं तो आपका पर्पस क्या है कि मुझे आ, सीखना है, मुझे इसके लिए प्लेसमेंट चाहिए, इसमें अच्छी नौकरी है, इसमें ये है, इसमें वो है। But as a software developer, as a developer आप क्या कर रहे हो? आप एक डेवलपर हो, आपको कुछ डेवलप करना है। ये चीज़ ऐसी नहीं कि सिर्फ ये डेवलपर के लिए काम है। कोई मैकेनिकल इंजीनियर है, अगर वो किसी गाड़ी के पार्ट्स को रिपेयर करने की कोशिश कर रहा है तो उसका मेन पर्पस क्या है? वो ये चाहता है ना ताकि वो आगे इस चीज़ को करे, किसी एक बड़े लेवल पे उसको करेगा, वो उसका एक मोटो होता है, ना कि ये कि सिर्फ उसको सीखना है ताकि उसकी जॉब लग जाए।
क्योंकि अगर आप इसके लिए सीखोगे तो आप जॉब में जाने के टाइम वहाँ जब बहुत ज़्यादा काम होगा तो फिर आपको बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी कि ये काम करना पड़ रहा है, इतना ज़्यादा हो रहा है, ये मैं कैसे बिल्ड करूँ, मुझे मज़ा नहीं आ रहा। तो एक हर एक चीज़ को सीखने का एक तरीका होता है। हम बचपन में भी कोई चीज़ सीखते थे, इसके लिए हमें कुछ रिवॉर्ड मिलता था कि हमने ये सीखा तो हमारे मम्मी डैडी बोलते थे ये बेटा टॉफ़ी ले लो, ये ले लो, वो ले लो। अगर आप यहाँ सीख रहे हो, आप सपोज करो आप Python सीखने जा रहे हो, तो Python सीखने का मेन मोटो क्या, आप Python सीख के आगे क्या करोगे? आप उसको डेटा एनालिटिक्स में लेके जाओगे, आप उसको Machine Learning के यूज़ में यूज़ करोगे, या आप उसके साथ में जैंगो सीख करके फिर आप उसमें कुछ अपना वेब डेवलपमेंट का चीज़ें करके आओगे, राइट। आप जावास्क्रिप्ट सीख करके आप उसके आगे उसके फ्रेमवर्क सीखना चाहते हो, आप क्यों सीख रहे हो? अब बहुत लोग एक टेक स्टैक मैंने अभी रिसेंटली कुछ देखा कि लोग बोल रहे हैं कि जावा के साथ में मर्न स्टैक कैसा रहेगा, तो those are two two different thing. आपको मर्न स्टैक के लिए आपको जावा की ज़रूरत ही नहीं, जावा अलग हो गया, मर्न अलग हो गया, ठीक है। आप जावा और मर्न स्टैक, आप बोल रहे हो कि Python और मुझे मर्न करना है, Python और मर्न ये क्या कोई कॉन्सेप्ट बन रहा है? वो Python एक अलग दुनिया है, Python का एक अलग सा कॉन्सेप्ट चलता है। मर्न मतलब मोंगोडीबी, एक्सप्रेस, रिएक्ट और आपका आ जाता है नोड जेएस। ये चार चीज़ें अलग है जिसके लिए आप वेब डेवलपमेंट या फुल स्टैक डेवलपमेंट में आप आते हो। तो आपको जब तक पर्पस नहीं पता होगा, आपको बहुत लोग तो ऐसे बेसिक्स ही उन्हें नहीं क्लियर है कि हम क्यों कर रहे हैं, हम क्या कर रहे हैं। बहुत लोग मोंगो को बोल देते हैं कि भैया मैंगो डीबी आप सिखाओगे क्या, व्हाट इज मैंगो डीबी? तो अभी इन सब चीज़ों को देखने के लिए आप क्या करना है, आपको पहले ये सब चीज़ें रोक देनी है। पहले आप रोक दो, जो भी आप सीख रहे हो, आप Python सीख रहे हो, जावास्क्रिप्ट सीख रहे हो, आप वहीं के वहीं रुक जाओ, क्योंकि इन सबको करने का कोई मतलब ही नहीं है। आप कोर्स तो कंप्लीट कर लोगे बट आपके अंदर कुछ आपने किया ही नहीं, आपने कुछ बिल्ड ही नहीं किया तो मज़ा ही नहीं आना है कि नहीं। आप रोको, आप पहले बेसिक सीखो, आप पहले अपने लाइफ, अपने उस चीज़ का पर्पस देखो कि मैं क्यों इस चीज़ को करना चाह रहा हूँ, why I am doing this, why I am doing Python, why I am doing JavaScript, why I am doing Java, such a horrible language. <laughs> मुझे पर्सनली बहुत ख़राब लगती है जावा। एक तो उसमें बहुत सारा है स्प्रिंग स्प्रिंग ये बहुत बहुत डिफिकल्ट चीज़ मेरे लिए लगता है। मैंने कभी लाइफ में आज तक जावा लाइफ, बस अपने कॉलेज के टाइम पे एक थोड़ा सा मैंने जावा सीखा था, एक किसी ऑनलाइन पोर्टल पे जाके मैंने कोर्स लिया था और वो बहुत बड़ी गलती करी थी क्योंकि उसके बाद मैंने फिर जावा नहीं सीखा। I have notes with me also. तो आपको अपने अपने डोमेन आपको सिलेक्ट करने पड़ेंगे। मैं जावास्क्रिप्ट वगैरह करता हूँ किस लिए, ताकि अगर मुझे पोर्टफोलियो बनाना हुआ, कोई मुझे क्लोन बनाना हुआ, मेरा मेनली फोकस किस पे है, Python, data science, machine learning, Django, ये सब चीज़ें मैं कर रहा हूँ। क्यों? क्योंकि I am solving the problem, I am analysing, I am solving, मैं उस चीज़ को किसी को दे रहा हूँ ताकि उस चीज़ को हेल्प हो रही है उसकी।
तो आपको अगर ये चीज़ें करनी है, if you want to do, अगर आपको कोई चीज़ सीखना है तो पहले आपको उसका पर्पस पता होना चाहिए। अगर आपने कोई पर्पस देख लिया तो बहुत मज़ा आएगा सीखने में। लोग आपको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज सिखाते हैं कैसे कि भाई डॉग है, अगर अगर बाई चांस सपोज करो किसी को क्लास के बारे में बताना हो तो क्लास कैसे बताएगा, डॉग को हमने इनहेरिट कर लिया, ये कर लिया। हम अब उस टाइम पे नहीं है कि हम डॉग को इनहेरिट करके हम ये बता दें कि हम आ, किसी का क्लास का इनहेरिटेंस वगैरह सीखना। आपको वो बताओ, बट आपको एक रियल लाइफ एग्जांपल देना पड़ेगा कि जैसे आप कोई वेबसाइट बना रहे हो तो आप वेबसाइट में आप उस क्लास का, उस क्लास के इनहेरिटेंस का, इनकैप्सुलेशन का आप क्या यूज़ कर सकते हो, आपको वो पता होना चाहिए। ठीक, तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान रखनी होंगी अगर आप कुछ सीख रहे हैं तो। आप कुछ भी सीखो जो भी आपको चाहिए, लेकिन जब इंटरव्यू की बारी आएगी तो आपको अगर ये चीज़ें आपने ध्यान में रख के चीज़ें करी है ना तो इंटरव्यू बहुत आसानी से क्लियर होगा। लोग बोलते हैं कि भैया हमने ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया, हमने प्रोजेक्ट भी बना लिए, इंटरव्यू नहीं क्लियर कर पा रहे, वो पता नहीं क्या क्वेश्चन पूछ देता है केस स्टडी। तो वो इसीलिए आपको वो नहीं होता है क्योंकि आपको रियल उसका पता ही नहीं कि ये बिल्ड करने का मकसद क्या था मेरा, आपने तो कर लिया। तो इसलिए मैं आपको सजेशन इतना दूंगा, अगर आप जावास्क्रिप्ट सीख रहे हो, आप वेब डेवलपमेंट में जा रहे हो, क्लोन्स बनाओ, आप क्लोन बना के सीखो। बेसिक आप जावा का, जावास्क्रिप्ट का सीखो, रिएक्ट का सीखो, फिर आप क्लोन्स बनाने लगो। किसी का भी क्लोन उठा लो, नेटफ्लिक्स, यूट्यूब, Instagram, इतने सारे क्लोन हैं, उन सब के क्लोन उठाओ, क्लोन बनाने लगो। आप एंड्रॉयड में जा रहे हो, किसी वेबसाइट का आप क्लोन बना लो, या कोई सिंपल आप कैलकुलेटर बना लो, टू डू लिस्ट बना लो, ये चीज़ें कर सकते हो। डेटा एनालिस्ट या डेटा साइंटिस्ट में जा रहे हो, कोई एक, एक वेबसाइट है K A G G L E, Kaggle dot com, वहाँ पे जाओ, कॉम्पिटिशन्स है इतने सारे, वो करो। आप कोई रियल लाइफ डेटा उठाओ किसी का भी, जोमेटो, स्विगी, बहुत सारे डेटा ऑनलाइन अवेलेबल हैं, आप उनके ऊपर एनालिसिस करो, उनका कुछ आप लेकर के और फिल्टरिंग वगैरह करके, ताकि आप यूज़ कर सको। क्योंकि जब तक आप बनाओगे नहीं तब तक आपको चीज़ों में मज़ा नहीं आएगा। एक सिविल इंजीनियर जब तक एक रियल पुल या रियल कोई बिल्डिंग बनाता नहीं है तब तक उस चीज़ों को समझ में नहीं आता उसको। बेसिक चाहे जितना बना ले, लेकिन जब रियल की बारी आती है तब उसकी हालत ख़राब हो जाएगी अगर उसने प्रैक्टिकली कुछ नहीं किया है। इसलिए उनको छोटे-छोटे वो मतलब एक बेसिक से अगर ब्रिज बनाना होगा तो पहले छोटे से बेसिक डेमो पे बनाते हैं वो कि ऐसे ऐसे करना है। तो आप भी क्या करो, अगर आप बड़ा इंप्लीमेंट करना चाहते हो कुछ तो आप छोटे-छोटे से शुरुआत करो, क्योंकि एक कहा जाता है कि अगर आप करोगे, अगर आप किसी चीज़ का फर्स्ट स्टेप लोगे और आप उसको करना शुरू हो गए तो चीज़ों में इंटरेस्ट जल्दी आने लगेगा और आप उस चीज़ को जल्दी ख़त्म कर सकेंगे। ठीक है, हम इस चैनल पे ऐसे ही कुछ बातें करते हैं। ठीक है, तो आज का इतना ही। आई होप आपको यहाँ से कुछ चीज़ें समझ में आई होंगी, आपका लर्निंग अप्रोच थोड़ा सा अलग होगा और आप और कुछ आगे बिल्ड करना चाहेंगे। कुछ और भी आपके पास में राय है, कोई सजेशन है तो आप नीचे कमेंट में दे सकते हैं इसी से रिलेटेड। और बाकी आपको पता ही है, दो तीन चीज़ें आपको करनी है, आपको लाइक कर देना है, आपको इस वीडियो को शेयर कर देना है कॉलेज वालों को या फिर जो जॉब कर रहे हैं उनको भी। और बस बाकी कोर्सेज चल रहे हैं, वीडियो हम बना रहे हैं, सपोर्ट आपका चाहिए। नमस्कार।